नमस्कार दोस्तों दोस्तों जब हम किसी भी रेजिस्टेंस को ड्रॉ करते हैं इस तरीके से, ठीक है, ये हमारा एक रेजिस्टेंस जोन है। तो जब हम रेजिस्टेंस जोन बना देते हैं तो हमें ये कैसे पता चलेगा कि ये रेजिस्टेंस मार्केट ब्रेक करेगा या यहाँ से मार्केट इस तरीके से गिरेगा या यहाँ से मार्केट गिर के इसको तोड़ देगा, ठीक है, और एंट्री हमें किस वक्त प्लान करनी है, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको रेजिस्टेंस के दो कंसेप्ट बताऊंगा। दो कंसेप्ट होंगे कि मार्केट इस रेजिस्टेंस से नीचे गिरेगा या इसको सस्टेन करेगा या इसको तोड़ के चला जाएगा, ठीक है। उसके दो कंसेप्ट होंगे। रेजिस्टेंस को ट्रेड करने के और भी बहुत सारे कंसेप्ट होते हैं, लेकिन धीरे धीरे मैं आपको आने वाली वीडियोस में ये सारी चीज़ें समझा दूंगा। लेकिन आज की इस वीडियो में हम मात्र दो कंसेप्ट की ही बात करेंगे। और दोस्तों मैंने जो भी मेरा 2024 तक का पीएनएल है अभी तक का, ठीक है, वो मैंने Telegram ग्रुप में डाल दिया है और अगस्त महीने का भी पीएनएल मैंने डाल दिया है, ठीक है। अगस्त महीने में अपन लॉस में, ठीक है, प्रॉफिट में नहीं है, कॉस्ट टू कॉस्ट मान लो, ज़्यादा प्रॉफिट लॉस कुछ भी नहीं है, कॉस्ट टू कॉस्ट ही है, ठीक है दोस्तों। और आज का जो ट्रेड है वो मैंने यहाँ पे लिया था, वो भी मैंने आपको Telegram ग्रुप में डाल दिया है। इस जगह पे ट्रेड लिया था मैंने, फिर ये कैंडल टी डी के में एसएल खा गई और अपना एसएल पूरा हो गया था, ठीक है। तो चलिए दोस्तों बिना देर के वीडियो शुरू करते हैं। तो रेजिस्टेंस बिल्कुल लॉजिक के साथ में रहेंगे अपने, ठीक है, बिना फालतू के बीच के ये रेजिस्टेंस जोन अपन मार्क नहीं करेंगे, ठीक है। ये भी कंसेप्ट सीखने के बाद में आप इनको भी ट्रेड कर सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन अपने को ओवर ट्रेडिंग नहीं करनी है, तो लॉजिक वाले ही रेजिस्टेंस जोन अपने बना के रखने और इसका उल्टा सपोर्ट का होगा, ठीक है। तो वीडियो लंबी हो जाएगी, मैं दोनों का आपको नहीं बताऊंगा, इसी का उल्टा सपोर्ट जोन का कर लेना, ठीक है। तो देखो मैं यहाँ पे एक रेजिस्टेंस जोन बना देता हूँ, ये वाला, ठीक है, आप भी ये रेजिस्टेंस बनाओगे, ठीक है, और एक रेजिस्टेंस मैं यहाँ पे बना दूंगा, ये दो रेजिस्टेंस हो गए अपने, ठीक है। ये देखो, तो अब देखो, अब आती है हमारी एनालिसिस की बारी। तो मार्केट अब इस रेजिस्टेंस से नीचे आने के लिए मार्केट में क्या-क्या कंडीशंस होनी चाहिए। आप क्या करते हो, यहाँ से मार्केट गया, यहाँ पे आपको कोई भी शूटिंग स्टार दिखी, ठीक है, आप यहाँ पर डाउन साइड के लिए ट्रेड ले लेते हो। लेकिन आपको ऐसा नहीं करना, आपको पूरी पिछली हिस्ट्री भी देखनी है कि पिछले हिस्ट्री में मार्केट क्या करा है, ठीक है। तो दो कंसेप्ट होंगे, पहले कंसेप्ट को आप देखिए कि पहले कंसेप्ट में आपको एक रेजिस्टेंस जोन को कैसे ट्रेड करना है। यह है कि अगर मार्केट यहाँ पर इस तरीके से हायर हाई में जा रहा है, ठीक है, इस बिल्कुल छोटा छोटा हायर हाई बनाते बनाते, देखो यहाँ पे, यहाँ से गया मार्केट, देखो छोटे छोटे हायर हाई बनाते बनाते इस तरीके से, अगर मार्केट छोटे छोटे हायर हाई बना के इस तरीके से जा रहा है तो हमें यहाँ से डाउन साइड का ट्रेड नहीं लेना है। जब तक पिछले लो के नीचे कोई कैंडल क्लोज नहीं हो जाती या पिछले लो की लिक्विडिटी नहीं ले लेता है मार्केट, तब तक हमें डाउन साइड का ट्रेड नहीं लेना है, ठीक है। यहाँ पे देखो, और ये आपका एक रेजिस्टेंस जोन है, ये वाला एक रेजिस्टेंस है, ठीक है। मार्केट इस तरीके से हायर हाई में गया है तो यहाँ पे आपको डाउन का ट्रेड नहीं लेना, मार्केट इसको तोड़ेगा ही तोड़ेगा। यहाँ पे देखो ये एक रेजिस्टेंस है, ठीक है, ये वाला एक छोटा सा मार्केट इस तरीके से हायर हाई में गया था, ठीक है, यहाँ से दोबारा गया हाई में, ठीक है, लो के नीचे क्लोज करा, फिर यहाँ पे डाउन साइड में आप ट्रेड ले सकते हो। लो के नीचे क्लोज होने के बाद में, उससे पहले आपको ट्रेड नहीं लेना है, बिना लो के नीचे क्लोज होने के बाद, बिना तो बिना लो के नीचे क्लोज हुए बिना आपको ट्रेड नहीं लेना। ये एक मैं रेजिस्टेंस बना लेता हूँ, ये वाला मेरा एक रेजिस्टेंस हो गया, ठीक है। और मार्केट इस तरीके से देखो एक हाई राई में जा रहा है, ठीक है, लो के नीचे क्लोज करा, अब जब भी मार्केट जाएगा तो आप डाउन साइड का ट्रेड प्लान कर सकते हो, ठीक है। तो अगर रेजिस्टेंस के पास में मार्केट हायर हाई में जा रहा है तो आपको डाउन साइड का प्लान तभी करना है जब मार्केट लो के नीचे क्लोज कर दे और दोबारा उस रेजिस्टेंस के पास में जाए, ठीक है। देखो यहाँ से मार्केट यहाँ पे हाई हायर हाई में गया था, यहाँ से देखो रेजिस्टेंस के पास में ये हायर हाई था, ठीक है, लो के नीचे यहाँ पे कैंडल स्वीप करी, ठीक है, और हाई नहीं बना पाया। देखो अब इसको जाना था ना, स्वीप करने के बाद में लिक्विडिटी लेने के बाद में नहीं गया, तो अब आप यहाँ पे डाउन साइड का प्लान कर सकते हो। तो पहला कंसेप्ट तो अपना ये होता। अब अपन बात करते हैं अपने दूसरे कंसेप्ट की, जो सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। तो जब भी मार्केट यहाँ पे, ये हमारा दूसरा कंसेप्ट चल रहा है, तो मार्केट जब दोबारा यहाँ पे जा रहा है ना, तो आपको जो भी पिछली लेग बनी हुई है उसका कंपैरिजन जो अभी प्रेजेंट की लेग बनी हुई है ना उससे करना है। तो पिछली लेग में जो बाई की कैंडल्स है ना, उससे आपकी जो अब जो लेग जा रही है ना उससे पतली, उससे छोटी छोटी होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि यहाँ से अगर बड़ी बड़ी रेजिस्टेंस पर कैंडल्स गई है ना, तो इसका मतलब मार्केट में सेलर का दबदबा नहीं है, नहीं तो वो रेजिस्टेंस के पास में ना बड़ी बड़ी कैंडल्स नहीं जाने देता, ठीक है। तो अब मार्केट दोबारा से उसी रेजिस्टेंस के पास में पिछली बार से भी ज़्यादा बड़ी बड़ी कैंडल बना के जा रहा, इसका मतलब कि पिछली बार तो और भी छोटी थी और अब की बार तो और भी बड़ी बड़ी कैंडल बना के मार्केट रेजिस्टेंस के पास में जा रहा है, तो इसका मतलब आपका वो रेजिस्टेंस ब्रेक हो जाएगा। हाई चांस है कि वो रेजिस्टेंस ब्रेक होगा ही होगा। क्यों? क्योंकि सेलर्स ने बिल्कुल भी कैंडल्स को नहीं दबाया। जब मार्केट में सेलर अगर कैंडल को देखो, एक छोटी कैंडल कब बनती है, ठीक है, यहाँ से एक ये ग्रीन कैंडल बन रही है, आपको ये मान के चलना है कि ये ग्रीन कैंडल बन रही है, तो ये छोटी कैंडल कब बनेगी? जब ऊपर से सेलर इसको ऐसे दबाएंगे, ऊपर से वो सेल की पोजीशन लेंगे, तब या तो ये कैंडल ऐसे छोटी बन जाएगी या नीचे जाके रेड बन जाएगी, ठीक है, कोई सी भी कैंडल बन जाएगी इनमें से। तो जब मार्केट यहाँ पे रेजिस्टेंस पे जा रहा, देखो ये हमारी सेल की थी कैंडल्स, ठीक है, अब यहाँ पे बाय की कैंडल्स देखो बड़ी बड़ी जा रही है ना, तो मतलब ये रेजिस्टेंस ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। दोनों कंसेप्ट देखो, आपको ये, मैंने आपको एक में दो कंसेप्ट बताए हैं रेजिस्टेंस को ट्रेड करने के, दोनों ही कंसेप्ट जरूरी है। यहाँ पे बाय की कैंडल्स देखो, ठीक है, बिल्कुल बड़ी बड़ी जा रही है ना। अब दोबारा क्या हो गया, ये छोटी छोटी कैंडल क्यों जा रही है, इसका मतलब कि यहाँ से मार्केट रेजिस्टेंस से नीचे आएगा। नहीं तो अगर ये वाली ही कैंडल्स दोबारा जाती ना तो यहाँ से नीचे नहीं आता, टूट जाता, ठीक है। यहाँ पे देखो, आप कभी भी ना Price Action को ऐसे ट्रेड नहीं कर सकते, आप कभी भी Price Action को ऐसे ट्रेड नहीं कर सकते। आपको दोनों कंसेप्ट पता होने चाहिए, और यही कंसेप्ट नहीं है रेजिस्टेंस को ट्रेड करने के, बहुत सारे कंसेप्ट है, आने वाली वीडियोस में मैं आपको वो भी समझा दूंगा, ठीक है। यहाँ पर देखो बड़ी बड़ी कैंडल्स गई थी, ठीक है, और दोबारा से वही बड़ी बड़ी कैंडल जा रही है, ठीक है, एकदम मजबूत के साथ में, ठीक है। और यहाँ से लो की लिक्विडिटी भी ली है, और मैंने आपको ये चीज़ सिखा भी रखी है, अगर कोई कैंडल लो की लिक्विडिटी लेके जा रही है ना तो उसका लो इंपॉर्टेंट है, और यहाँ से आप अपसाइड का ट्रेड प्लान कर सकते हो। ये मैंने चीज़ आपको समझा रखी है, ठीक है, पढ़ा रखा है ये वाली चीज़ें भी आपको। तो देखो इसका मतलब बड़ी बड़ी कैंडल जा रही है तो मार्केट यहाँ से अब नीचे नहीं आएगा, इसको तोड़ के चला जाएगा, चाहे इसे कोई भी शूटिंग स्टार बनाए। लोग शूटिंग स्टार पर देखो ट्रैप हुए हैं, ठीक है, शूटिंग स्टार पे यहाँ पे ट्रैप हुए हैं, लेकिन मार्केट नहीं रुकने वाला, तोड़ के चला गया, ठीक है। और देखो ये मैं बने बनाए चार्ट पर आपको बता रहा हूँ, लेकिन मैं जब लाइव स्ट्रीम में आता हूँ ना तब अपना यही एनालिसिस होता है, सेम एनालिसिस होता है, ठीक है। तो इससे अपने को जज मत करना। यहाँ पे देखो ये अपना रेजिस्टेंस है, ठीक है, ये रेजिस्टेंस जोन है। तो इस रेजिस्टेंस जोन को तोड़ने के लिए मार्केट को ना बड़ी बड़ी कैंडल्स बना के जाना पड़ेगा, इससे बड़ी तो नहीं तो, लेकिन ऐसी कैंडल्स बना के जाना पड़ेगा, तभी ये रेजिस्टेंस ब्रेक होगा। छोटी कैंडल बना के गया तो सेलर भाई मार्केट को नीचे धकेल। देखो अब यहाँ पे, यहाँ से तो बड़ी बड़ी कैंडल गई थी, अब क्या हुआ बायर को, देखो छोटी छोटी कैंडल नीचे गिर गया। अब इन दोनों लेग को देखो, बड़ी कैंडल थी, ठीक है, नहीं ट्रेड करना हमें। फिर से देखो बड़ी बड़ी कैंडल है, हमें नहीं ट्रेड करना है। अब की बार देखो छोटी कैंडल है, अब ट्रेड अपन कर सकते हैं। तो यहाँ पे भी आप जो ये हमारा आज का रेजिस्टेंस बना हुआ है, ठीक है, हमें सेल साइड का ट्रेड लेना तो बाई वाले को देखना, बड़ी वाली लग गई है कैंडल्स, ठीक है, सेल साइड का ट्रेड नहीं लेना। बड़ी गई है, सेल साइड का ट्रेड नहीं लेना। बड़ी बड़ी गई है, सेल साइड का ट्रेड नहीं लेना है। सेलर की कैंडल को देखो बिल्कुल छोटी छोटी है, सेल साइड में बिल्कुल भी मजबूताई नहीं है। बायर की कैंडल वापस से बड़ी बड़ी गई है, सेल साइड का ट्रेड नहीं लेना। यहाँ पे श्रिंकिंग कैंडल बनी है, लिक्विडिटी ली है, हाई का तोड़ के यहाँ पे अपन डाउन साइड का प्लान कर सकते हैं। सारी चीज़ों को मर्ज करना पड़ेगा। लिक्विडिटी ली है, अभी पिछली पिछले पिछली वीडियो में पढ़ाया मैंने कि रेजिस्टेंस को ट्रेड अपने को तभी करना, पिछली ही वीडियो अपनी रेजिस्टेंस को ट्रेड तभी ही करना है जब हाई पे कोई कैंडल निकले, ठीक है, और उसके लो के नीचे कैंडल क्लोज हो जाए। अभी पिछली ही वीडियो में मैंने ये समझाया आपको, हाई को हाई पे लिक्विडिटी ली, नीचे कैंडल क्लोज करी, डाउन साइड का ट्रेड प्लान कर। हर स्ट्रेटेजी अपनी काम करती है, ठीक है, आपको बस उसको याद होना चाहिए, अच्छे से आपको समझ में होनी चाहिए, ठीक है। ये लो अब मैंने एक ही Resistance पे कितने तरीके से ट्रेड कर सकता हूँ मैं, देखो यहाँ से हायर हाई को देखा तो मैंने यहाँ पे ट्रेड नहीं लिया, कैंडल्स की साइज़ को देखा तो मैंने यहाँ पे ट्रेड नहीं लिया, फिर मैंने देखा कि यहाँ पर कैंडल की साइज़ भी छोटी हो गई है और लिक्विडिटी भी ले ली है। तो इतनी सारी चीज़ों को आपको मर्ज करना पड़ेगा, तब जाके आप ट्रेड में प्रॉफिटेबल हो पाओगे। आप सोचो कि यहाँ पर ये शूटिंग स्टार बन गई, मैं ट्रेड ले लिया, ऐसे फाड़ नहीं पड़ेगी, पूरी दुनिया ही प्रॉफिटेबल हो जाती। आपको सारी चीज़ों को मिक्स करना पड़ेगा। अप साइड का ट्रेड प्लान करना, मैंने साफ समझा रखा आपको कि लो की लिक्विडिटी लेने दो, यहाँ पे नहीं लिया, इसकी लो की लिक्विडिटी नहीं लिया, इस कैंडल की लो की लिक्विडिटी ली, अब ले लो ना अप साइड का ट्रेड, यहाँ पे देखो गया ना अच्छा ट्रेड इस तरीके से। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। और दोस्तों कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना और आपके इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।